दिवाली पाल दिनों तर चलने वाला प्योखार है इसके हरे एक दिन का अलग महाच्वा है दिवाली का पहला दिन है धन्ते रज इस दिन समुद्र मन्धन से चोधा रतना प्रात्व हुए उसमें से एक है भगवान धन्धन दिन उनके हाथ में अमुर्ट का जला था वह आयूर्वेदा के जनक है उन्हों ही सम्पूर्द संसार को आयी र्वेदा का ज्यान दिया तबसे लेकर आप्स तबसे लेकर न देक वाश इस दिन को दंतेरस एवन दंत्रियों दशित से जाना जाता दूसरे दिन हैं नरक्ष दुर्दशी एक समय संसार में नरकासूर का आतंग था इस दिन देवी सत्य भामा ने कववत किया था तब से लेकर पर्टे क्वाश इस दिन को नरक्ष दुर्दशी से जाना चाता है तीसरे दिन है लक्ष मिपुजर इस दिन समुद्र मेंधन से माता लक्ष्मी प्रगठ हुई थी तब से रेका प्रत्यक वाष यर्ष एवान धनत प्राप्ति के लिए माता लक्ष्मी की कामना की जाती है धिवाली का चाथा दिन है गोवधन पुजा इस दिन भगवान कृष्मी ने लोगों को बचाने के लिए गोवधन को अपने एक उंड़ी पे उठा लिया तब से लेका प्रत्यक वाष इस दिन गोवधन की पुजा की जाती है धिवाली का पाच्वा दिन है भाई दूज कठाओ के अनुसार इस दिन पुर्ट्यू के देवता यमराज अपने बहान यमुना से मिलने के उसका आदर सुपकर देखकर वह बहुत बहुत परसंद हुए उन्हों में वर्दान लिया कि जो भई अपने बहान के लिए जाएंगा उसे काय चकर से मुक्ती मिनेंगी और मुक्षी प्राप्ती होगी तब से लेकर पुरत्यक वार्ष की दिन भाई दूज से मनाया जाता है इस दिन भणने अपने बहाईों के सुरक्षा के लिए पूजा करते है थैंक यू दिवालिया आई मस्ती छाएं धूम दमा का छराफटा का जली फुल जडिया जली फुल जडिया दोड़ी सक्षिया जले भी लेड्डू खाएगा गर्डू मेला जाएंगे धूम जाएंगे थैंक यू